इस वीडियो में हम बात करेंगे आमिर खान और कुमार सानु के सूपर हिट सफर की इस जोड़ी की शुरुवात हुई थी 91 माई फिल्म दिल है के मानता नहीं इस फिल्म का पहला गाना था दिल है के मानता नहीं इसके बाद दूसरा गाना था कैसे मिज़ाज आपके है कैसे मिज़ाज आपके है फरमाईए इस फिल्म का अकला गाना था अदाएं भी हैं मेरे महबूब में वो दिवाना पन शरारत भी हैं मेरे महबूब में इस फिल्म का अगला गाना था तू प्यार है किसी और का तू प्यार है किसी और का ये चाहता कोई और है तू पसंद है किसी और की तू पसंद है इसके बाद 93 में आई फिल्म दामनी में दोनों ने काम किया इस फिल्म में कुमार सानू ने आमिर्खान के लिए एक ही गाना गाया है गाने के बोलते बिन साजन जूला जूलू इस फिल्म का पहला गाना था यूही कट जाएगा सफर साथ चलने से दूसरा गाना था घूंगट की आड़ से दिलबर का जिदार अधूरा जब तक ना मिले नजरों से निकरा अधूरा रहता है मुझसे महबत का इजहार करती इस फिल्म का अगला गाना था चिकनी सूरत तू कहा था इसके बाद 95 में फिल्म आई आतंक ही आतंक इस फिल्म में भी कुमार सानु ने आमिर खानी के लिए एक गाना गया है गाने के बोल है ओ मेरी जाने जिगर इसके बाद 95 में फिल्म आई अकेले हम अकेले तुम इस फिल्म में भी कुमार सानु ने अमिर खान के लिए तीन गाने गाए हैं पहला गाना था दिल मेरा चुराया क्यों जब ये दिल तोड़ना ही था इसके बाद था राजा को रानी से प्यार हो गया हलाकि ये गाना ओदिन नरायन साब ने भी गया था पहली नजर में ही खुमार हो गया दिल जीगर दोनों घायल हुए तीरे नजर आर पार इसके बाद था दिल कहता है चल उन से मिल इसके बाद 96 में फिलिम आई राजा हिंदुस्तानी इस फिलिम में उक्मार सानू का पहला गाना था पूछो जरा पूछो मुझे क्या हुआ है इसके बाद अगला गाना था पर्देशी पर्देशी जाना नहीं सैकेंड वर्जन पर्देशी जाना नहीं पर्देशी पर्देशी जाना नहीं मुझे छोड़के मुझे छोड़के इस फिलिम का अगला गाना था तेरे इश्क में नाचेंगे इसके बाद 98 में फिल्म आई गुलाम इस फिल्म का पहला गाना था आखों से तूने ये क्या कह दिया दूसरा गाना था जादू है तेरा ही जादू है जादू है तेरा ही जादू ये क्या हुआ पहले ना ऐसा होता था मैं हो कहा इसके बाद 99 में फिल्म आई सर फरोश इस फिल्म में कुमार सानू ने आमिर खान के लिए एक ही गाना गया है गाने के बोल है जो हाल दिल का इधर ह इस फिल्म में कुमार सानु ने आमिर खान के लिए एक ही गाना गाया था गाने के बोलते धड़कन में तुम थान साथों में तुम आमिर खान और कुमार खानु का सफर आपको कैसा लगा हमको कमेड़े में जूर बताएं